हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, आपके शीतकालीन अवकाश 1 जनवरी 2022 से शुरू होने जा रहे हैं। तो बच्चों, आपके इस अवकाश के लिए आपको गृह कार्य दिया जा रहा है। तो बच्चों, आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। और बच्चों, आपके इस होमवर्क के सॉल्यूशन डेट के अकॉर्डिंग अपलोड कर दिए जाएंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले है 1 जनवरी 2022 का होमवर्क। गतिविधि, समय बहुत कीमती है, सभी को पता है। हमें कभी भी समय बर्बाद नहीं करना चाहिए क्योंकि एक बार जाने के बाद समय कभी वापस नहीं आता है। इसलिए छुट्टियों में अपने दिनचर्या का टाइम टेबल बनाओ और फिर अलग-अलग गतिविधियों के लिए अलग-अलग रंगों से बक्सों को भरो। तो बच्चों, यहाँ पर गतिविधि है और यहाँ पर है एक दिन में समय लिया, और बच्चों यहाँ पर है रंग। इट मीन्स आपको डिफरेंट कलर भरने हैं। तो पढ़ने में आप कितना समय लेते हैं एक दिन में, तो बच्चों यहाँ समय लिखेंगे। ऐसे ही खेलने में कितना समय लेंगे, सोने में, टीवी देखने के लिए, घर के कामों में मदद करना और अन्य गतिविधियों में जितना भी समय आप एक दिन में लेते हैं तो बच्चों यहाँ पर उस समय को फिल करेंगे। और बच्चों यहाँ पर अलग-अलग बॉक्स में अलग-अलग रंगों से कलर करेंगे। एक दिन में लिए गए समय के अनुसार बक्सों को अलग-अलग रंगों से भरें। तो बच्चों यहाँ पर आप इसके अनुसार अलग-अलग बक्सों को अलग-अलग रंगों से भरेंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है गतिविधि, माचिस की तीलियों का उपयोग करके त्रिभुज, वर्ग, आयत, पंचभुज, षटभुज, सप्तभुज और अष्टभुज जैसे विभिन्न आकार और विभिन्न प्रकार के कोण जैसे कि न्यून कोण, समकोण और अधिक कोण बनाएं और उन्हें अपनी कॉपी में चिपकाएं। तो बच्चों आप यहाँ पर माचिस की तीलियों का उपयोग करके त्रिभुज बनाएंगे। त्रिभुज, वर्ग, आयत, पंचभुज। पंचभुज यानी कि जिसमें पांच भुजाएं होती हैं, षटभुज छह भुजाओं का, सप्तभुज सात भुजाओं का और अष्टभुज आठ भुजाओं का। तो बच्चों आप माचिस की तीलियां लेंगे और एक तीली ऐसे, फिर एक ऐसे और एक ऐसे। तो बच्चों इस तरीके से त्रिभुज बनेगा और बाकी आकृति आप इस तरीके से बनाएंगे। ऐसे ही बच्चों आप कोण बनाएंगे। तो मान लीजिए बच्चों आपको न्यून कोण बनाना है तो बच्चों कैसे बनाएंगे, तो बच्चों सबसे पहले एक तीली लेंगे। तो बच्चों न्यून कोण 90 से कम होता है, तो बच्चों आप कितने भी कोण का, इट मीन्स 90 डिग्री से कम का न्यून कोण बनाएंगे। अब है बच्चों गतिविधि। बच्चों ये जो होमवर्क है ये है बच्चों आपका 5 जनवरी 2022 का। गतिविधि है, हमें पता होना चाहिए कि कोरोना वायरस पीएच रेंज 5.5 से 8.5 के बीच जीवित रह सकता है। तो कोरोना वायरस से लड़ने के लिए हमें ऐसे भोजन का सेवन करना चाहिए जो प्रकृति में पीएच 8.5 से अधिक क्षारीय या फिर 5.5 से कम अम्लीय हो। ग्राफ का अध्ययन करें और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। तो बच्चों यहाँ पर एक बार ग्राफ दिया गया है, इस बार ग्राफ का शीर्षक क्या है? तो बच्चों यहाँ पर ये बार ग्राफ है, आप इसका शीर्षक बताएंगे, यहाँ पर दिया गया है।
वाई अक्ष पर उपयोग हुआ पैमाना क्या है? तो बच्चों इसमें अक्ष कौन कौन से होते हैं? एक्स अक्ष और वाई अक्ष। तो बच्चों इसे कहते हैं वाई अक्ष और इसे कहते हैं एक्स अक्ष। तो बच्चों वाई अक्ष पर क्या है? पीएच रेंज का पैमाना है। किस भोजन का पीएच मान सबसे अधिक है? तो बच्चों यहाँ पर देख लेंगे इस बार ग्राफ में कौन सा बार सबसे ऊपर है, तो उसी का पीएच मान जो है सबसे अधिक है। किस भोजन का पीएच मान सबसे कम है? तो बच्चों जो भी बार सबसे डाउन है तो बच्चों उसका पीएच मान सबसे कम है। नेक्स्ट है उस पदार्थ का नाम बताएं जिससे आप बचना पसंद करोगे। तो बच्चों इसमें आप किस पदार्थ से बचना पसंद करेंगे उसे यहाँ से देखकर लिखेंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है गतिविधि। बच्चों की उम्र जानने के लिए निम्नलिखित वर्णन पढ़ें। नीचे बच्चों की उम्र लिखें। कैली पीट से तीन साल बड़ी है। जैक और एस्ले उम्र में समान हैं। मैक्स कैली से दो साल बड़ा है। पीट नौ साल का है। एस्ले मैक्स से तीन साल छोटी है और मैडी से दो साल बड़ी है। तो बच्चों यहाँ पर कुछ हिंट दिए गए हैं जिनसे आपको यहाँ पर बच्चों की उम्र का पता लगाना है और यहाँ पर लिखना है। अब बच्चों ये होमवर्क है दस जनवरी 2022 का। गतिविधि है, अक्सर कहा जाता है अगर धन खो जाता है तो कुछ भी नहीं खोता है, लेकिन अगर स्वास्थ्य खो जाता है तो सब कुछ खो जाता है। फिट रहने के लिए हमारे पास स्वस्थ भोजन होना चाहिए। इन्हें अपने दैनिक आहार का हिस्सा बनाएं। निम्न तालिका में वह सब लिखें जो आप एक हफ्ते में खाएंगे। तो बच्चों यहाँ पर ये तालिका दी गई है। तो बच्चों आप सोमवार में नाश्ते में क्या लेंगे, दोपहर के भोजन में क्या लेंगे और रात को क्या लेंगे। तो बच्चों यहाँ पर फिल करेंगे। मंगलवार को क्या लेंगे, बुधवार, वीरवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। तो बच्चों आप जो भी नाश्ते में, दोपहर के भोजन में और रात्रि भोजन में लेंगे तो बच्चों इस सबको आप इस टेबल में फिल करेंगे। अब नेक्स्ट है तालिका में नीचे दिए गए नोटों की लंबाई और चौड़ाई का अनुमान लगाएं। उन नोटों को मापें और अपने माप और अनुमान में अंतर लिखें। तो बच्चों यहाँ पर आकार दिया गया है दस रुपये का नोट, पचास रुपये का नोट, सौ रुपये का नोट, दो सौ रुपये का, पाँच सौ रुपये का। तो बच्चों आप यहाँ पर पहले अनुमान लिख लेंगे कि नोट की लंबाई अनुमान में कितनी है और चौड़ाई लिख लेंगे। फिर बच्चों आप उस नोट को मापेंगे, इट मीन्स उसकी लंबाई को माप कर यहाँ पर लिखेंगे और फिर चौड़ाई माप कर लिखेंगे। तो बच्चों इस प्रकार से आप सभी नोटों की लंबाई और चौड़ाई माप कर लिखेंगे यहाँ, और बच्चों यहाँ पर आप अनुमान लिखेंगे। अब बच्चों ये होमवर्क है आपका तेरह जनवरी 2022 के लिए। गतिविधि है दिए गए सवालों को हल करें और नीचे दिए गए ग्रिड में उत्तरों को रंग दें। देखिए आपको क्या मिलता है। तो बच्चों यहाँ पर एक सवाल दिए गए हैं, जैसे कि बच्चों फर्स्ट है इक्कीस गुणा सोलह। तो बच्चों इक्कीस गुणा सोलह कितने होते हैं? तो बच्चों इसका जो भी आंसर है उसे आप इस ग्रिड पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आंसर दिए गए हैं। तो बच्चों यहाँ पर फाइंड आउट करके उस बॉक्स में आप कलर फिल करेंगे। तो बच्चों ऐसे ही आपको सारे सॉल्व करने हैं।
अब बच्चों यहाँ पर है गतिविधि। एक से नौ संख्याओं को व्यवस्थित करें ताकि किसी भी सीधी रेखा ऊर्ध्वाधर क्षैतिज विकर्ण में तीन संख्याओं का योग पंद्रह के बराबर हो। तो बच्चों यहाँ पर जो है आप एक से नौ तक की संख्याओं को भरेंगे और बच्चों आप इस तरीके से भरेंगे कि इसकी वर्टिकल और हॉरिजेंटल या फिर इस तरीके से जोड़ने पर योग कितना आना चाहिए, पंद्रह होना चाहिए। तो बच्चों ये है आपकी हॉलीडे वर्कशीट, तो आप इसे सॉल्व करेंगे। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का सॉल्यूशन डेट के अकॉर्डिंग अपलोड कर दिया जाएगा। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.